Subscribe कीजिए Infra Tech YouTube channel को और इस बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Hello friends, Infratech YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। Let's get started. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जियो का फ़ोन आपके घर पर पहुंच जाएगा, जो पाँच सौ एक रुपये का न्यू ऑफ़र है, मानसून ऑफ़र के तहत जियो का फ़ोन। तो इस फ़ोन ये फ़ोन आपके घर तक पहुंच जाएगा। इसको घर पर घर तक पहुंचाने के लिए बुकिंग कराने का तरीका इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। रिलायंस जियो के मानसून ऑफ़र की स्टार्टिंग फ्राइडे से शाम पाँच बजे से हो गई है और इसी के साथ पाँच सौ एक रुपये वाले जियो फ़ोन के लिए कंपनी की क्या क्या कंडीशंस हैं वे सामने आई हैं। जियो मानसून ऑफ़र के साथ कंपनी ने निन्यानवे रुपीज़ का एक प्लान भी पेश किया है, जो कि खासकर जियो फ़ोन के लिए है। वैसे अगर आप जियो के इस पाँच सौ एक रुपये वाले फ़ोन को लेना चाहते हैं तो आप घर बैठे भी फ़ोन की बुकिंग कर सकते हैं और अपने पुराने फ़ोन को बदल सकते हैं। तो चलिए आपको इस वीडियो में हम बताते हैं कि कैसे इस फ़ोन की बुकिंग करनी है। तो इसके लिए देखते रहिए इस वीडियो को। आपको सबसे पहले ऑनलाइन बुकिंग के लिए आपका फ़ोन किस कंपनी का है और उसका मॉडल क्या है इसको देखना होगा। इसके बाद सबसे पहले आप गूगल पर सर्च करें Jio dot com. Jio dot com की वेबसाइट ओपन हो जाए। अब आपको जियो मानसून हंगामा ऑफ़र का बैनर दिखेगा और साथ में दो बटन भी दिखेंगे, जिसमें एक पर गेट now और दूसरे पर नो मोर का ऑप्शन लिखा होगा। नो मोर पर क्लिक करके नीचे की ओर जाने पर आपको list of mobile phones eligible for exchange दिखाई देगी, जिसमें आप देख सकते हैं कि आपका फ़ोन एक्सचेंज के लिए अवेलेबल है, एलिजिबल है या नहीं। उसके ठीक नीचे आपसे आपके फ़ोन का ब्रांड पूछा जाएगा, उसके बाद फ़ोन का मॉडल। यहाँ आपको पुराने फीचर फ़ोन के बारे में इंफॉर्मेशन देनी है। पुराने फ़ोन की कंपनी और मॉडल नंबर बताने के बाद आप यह जान सकते हैं कि आपका पुराना फ़ोन एक्सचेंज होगा या नहीं। अगर आपका फ़ोन एक्सचेंज होने लायक होगा तो मॉडल और ब्रांड नाम डालने के बाद कॉन्ग्रेचुलेशंस लिखकर आएगा। आपको इन्फॉर्मेशन के लिए बता दें कि एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह से पहले ख़रीदे गए फ़ोन इस पर नहीं एक्सचेंज किए जाएंगे, इस जियो फ़ोन से एक्सचेंज नहीं किए जाएंगे। एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह के बाद के फ़ोन एक्सचेंज किए जाएंगे। अब गेट now option की बात करें तो इस पर क्लिक करने पर आपसे आपका मोबाइल नंबर मांगा जाएगा। नंबर डालने के बाद आपके फ़ोन पर एक ओ टी पी यानी वन टाइम पासवर्ड का मैसेज आएगा। अब ओ टी पी डालने के बाद एक पेज ओपन होगा जिसमें नाम, email I D, pin code और डिलीवरी एड्रेस डालना होगा।
पिन कोड डालने के बाद आपसे पूछा जाएगा कि आप फ़ोन को अपने घर पर मंगाना चाहते हैं या किसी दुकान पर जाकर लेना चाहते हैं। घर पर फ़ोन मंगाने पर नाइन्टी नाइन रुपीज़ की डिलीवरी चार्ज देना होगा और घर पर डिलीवरी का ऑप्शन चुनने पर आपको समय भी बताना होगा कि किस टाइम आप डिलीवरी चाहते हैं। वहीं आप किसी शॉप से फ़ोन लेने का ऑप्शन चूज़ करते हैं तो आपको शॉप का एड्रेस मिल जाएगा और आपको समय भी बताना होगा कि आप कितने बजे और किस दिन फ़ोन लेने जाएँ। तो बस इस वीडियो में आपको यही बताने वाले थे कि जियो फ़ोन जो पाँच सौ एक रुपये में मिल रहा है उसकी बुकिंग कैसे करनी है, तो आप समझ गए होंगे। अगर आपको कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर फ्यूचर में आप इसी टाइप की और टेक वीडियोस देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को subscribe कीजिए और जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। और अगर आप कोई सुझाव सजेशन देना चाहते हैं या कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें और साथ के साथ चैनल को subscribe करना भी बिल्कुल ना भूलें।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल subscribe नहीं किया है तो आप इसको ज़रूर subscribe कर लीजिए और अगर आपने subscribe पहले से ही कर लिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर इस वीडियो को like कीजिए, कमेंट कीजिए, share कीजिए और जो भी आप फ्यूचर में देखना चाहते हैं वो कमेंट करके बता सकते हैं हमें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।